ଆସନ୍ତା ଜାନୁଆରୀ 22ରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ହେବ ଅଯୋଧ୍ୟାରେ ଭବ୍ୟ ରାମ ମନ୍ଦିର। ସେଥିପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତି ଚୂଡ଼ାନ୍ତ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ। ତେବେ ଆମେ ତେବେ ଆମେ ଏନେଇ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ଶ୍ରୀରାମ ତୀର୍ଥ ଜନ୍ମ ଶ୍ରୀରାମ ଜନ୍ମଭୂମି ତୀର୍ଥଯାତ୍ରା ଟ୍ରଷ୍ଟର ସାଧାରଣ ସମ୍ପାଦକ Champat Rai. सर, पहले से आपको स्वागत है Argus News को।
धन्यवाद।
सर, जैसे कि अभी बहुत निकट हो गया मंदिर प्रतिष्ठा होने के लिए, तो कार्य अभी मंदिर का कितने बाट पहुंचा?
राम जन्मभूमि मंदिर में रामलला के विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा पौष शुक्ल द्वादशी विक्रमी संवत 2080 सोमवार 22 जनवरी 2024 को दोपहर 12 बजे के पश्चात होगी। प्राण प्रतिष्ठा का पूजन सामान्य रूप से 18 जनवरी से प्रारंभ हो जाएगा। प्राण प्रतिष्ठा मंदिर के ग्राउंड फ्लोर पर है। मंदिर 3 फ्लोर का है। प्राण प्रतिष्ठा के बाद जनता के दर्शन ग्राउंड फ्लोर पर प्रारंभ हो जाएंगे और फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर पर मंदिर निर्माण का कार्य चलता रहेगा। अभी ग्राउंड फ्लोर तैयार हो चुका है। ayodhya मंदिरों की नगरी है। 3000 से अधिक मंदिर हैं और सभी मंदिर राम जी के हैं। 10 या 15 मंदिर छोड़े जा सकते हैं। जैन मंदिर हैं, गुरुद्वारे हैं, शंकर जी के मंदिर हैं, भगवान कृष्ण के मंदिर हैं, हनुमान जी का भी मंदिर है, माता भगवती का मंदिर है। ऐसे 15-20 मंदिर छोड़ दिए जाएं तो 3000 में सभी मंदिर राम जी के हैं। विचार सब देश को करना चाहिए। आज के तरुणों को विचार करना चाहिए। बुद्धिजीवी, तार्किक लोग, सबको सोचना चाहिए। जहां 3000 मंदिर हैं वहां एक मंदिर की लड़ाई ayodhya की जनता, ayodhya का साधु 500 साल से क्यों लड़ रहा है? तो ये लड़ाई मंदिर से ज्यादा हिंदुस्तान के सम्मान, गौरव की लड़ाई है। एक आक्रमणकारी दुनिया में से कहीं आया और हिंदुस्तान की कमजोरियों का लाभ उठाकर अपनी सेना के आधार पर मंदिर तोड़वाया। देश का, समाज का ये अपमान है। आपके घर में कोई कब्जा कर ले तो ये आपका अपमान है। आप अवैध कब्जे से अपनी जमीन, अपना मकान वापस प्राप्त करने के लिए सब प्रकार के प्रयास करते हैं। समाज ने भी किया। तो ये मंदिर हिंदुस्तान के लिए गौरव, राष्ट्र के सम्मान, राष्ट्र की अस्मिता का मंदिर है। ये उतना ही महत्वपूर्ण है जितना 15 अगस्त उन्नीस को राजनीतिक आजादी का दिन। ये उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कारगिल से मुक्ति के लिए हिंदुस्तान के जवानों ने अपना प्राणोत्सर्ग कर दिया। ये उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कश्मीर की सीमाओं की रक्षा के लिए नौजवान अपना प्राण देते हैं। तो ये राष्ट्र के सम्मान का मंदिर है।
जो, जो कर सेवक ने जितने भी अपने प्राणों की आहुति दिया है, उनके परिवार, उनके रिश्तेदार को आप क्या कहना चाहेंगे?
500 साल में जिन्हों लोगों ने भी अपना प्राणोत्सर्ग किया है, उनकी आत्माएं इस मंदिर के निर्माण से वो आत्मा जहां जहां होंगी वहां प्रसन्न हो रही होंगी।
मंदिर के अंदर जो भगवान पूजा होगी, जो रामलला, उनके तैयारी में
सब चल रहा है, वो धार्मिक विधि विधान है, उसका जनता से कोई ज्यादा संबंध नहीं।
लास्ट में सारे देश और विदेश से क्या अपील करेंगे देशवासियों को?
मैं संसार भर में, जब मैं संसार कह रहा हूं तो उसमें भारत आ गया, संसार भर में फैले हुए राम भक्तों से, भारतीयों से, राम जन्मभूमि में आस्था श्रद्धा रखने वाले समाज से, समस्त हिंदुओं से हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं, 22 जनवरी को अपने गांव, अपने मोहल्ले, अपने कॉलोनी के मंदिर में इकट्ठे हों। दिन में 10 बजे के लगभग इकट्ठे हों। कोई चैनल, टेलीविजन, एलईडी स्क्रीन लगाएं और ayodhya का सारा कार्यक्रम पर्दे पर अपने गांव मोहल्ले की जनता को दिखाएं। मंदिर छोटा हो सकता है, मंदिर में जिस किसी देवी और देवता की प्रतिमा है उसी देवी और देवता के भजन कीर्तन करें।
प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के बाद आरती करें, प्रसाद बांटें, सब अपनी अपनी सामर्थ्य के अनुसार करें, अपनी अपनी ताकत के अनुसार। और रात्रि को या सायंकाल सवा छह बजे, छह बजकर पंद्रह मिनट पर जहां जहां सूर्य जल्दी छिप जाएगा वो अपने अनुसार अपने घर के बाहरी दरवाजे पर इस खुशी में दीपक जलाएं, दीपक जलाएं, कम से कम 5 दीपक तो और जलाएं। इसलिए हमने दीप मालिका, मंदिरों के कार्यक्रम होने चाहिए, सड़क के चौराहों पर नहीं। भगवान के आनंदोत्सव में किसी को कष्ट नहीं होना चाहिए। दुनिया में रहने वाले भारतीयों से निवेदन है, 22 जनवरी को ayodhya आने से बचें, फरवरी में आए। दक्षिण भारतीयों से, बंगाल उड़ीसा से निवेदन है, जब यहां शीत घटने लगे तब आए। 22 जनवरी को ayodhya आने से कठिनाइयां बढ़ेंगी, इसलिए सारा आनंद अपने गांव और मोहल्ले के मंदिर में, दूसरों को भी आनंद दे, खुद भी आनंद प्राप्त करें, यही मेरा निवेदन है।
ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଆପଣ ଶୁଣୁଥିଲେ ଯେ ରାମ ମନ୍ଦିର ପ୍ରତିଷ୍ଠା ଦିନ ନିଜ ନିଜ ଅଞ୍ଚଳରେ ଯେ କେଉଁ ଯେକୌଣସି ମନ୍ଦିର ବି ରହୁ ସେଠି ପୂଜା ଅର୍ଚ୍ଚନା ଭଜନ କୀର୍ତ୍ତନ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଭଗବାନଙ୍କ ଭକ୍ତିରେ ଲୀନ ହୁଅନ୍ତୁ। ଅଯୋଧ୍ୟାରୁ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ଆଦିତ୍ୟଙ୍କ ସହ ମନୋଜ ମହାନ୍ତି, Argus News।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।